नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप पुलिस चौकी में जाते हैं, थाने में जाते हैं, तो सबसे पहले आपको बता दूं, एक तरीके से हमारे देश को, के लोगों को अगर किसी चीज़ को लेकर विश्वास है तो वो है कानून। अगर आपके साथ कोई भी दिक्कत होती है तो प्रॉब्लम होती है, तो सबसे पहले आप कानून का दरवाज़ा
गरीब है बेचारी महिला, कितना पैसा भेज दे और नकल उकल सब लिफाफा में हम भी भेज देंगे। और दू ठो गरीब है बेचारी महिला, कितना पैसा भेज दे और नकल उकल सब लिफाफा में हम भी भेज देंगे। और दू ठो।
खटखटाते हैं और खटखटाना भी चाहिए मेरे हिसाब से। आपको बताना चाहता हूं कि बिहार में दो महिला पहुंचती हैं अपना कंप्लेन दर्ज करवाने के लिए, उनकी सुनवाई नहीं होती है और दरोगा साहब जो है उनसे क्या है, उन अपना हाथ और पैर दबवाते हैं। जो कि आपको बता दूं कि उनको सरकारी सैलरी मिलती है इसलिए क्योंकि वो जनता के सेवक हैं और जनता के वो जो हैं वो रक्षक हैं और रक्षक होकर वो भक्षक बनने का काम करते हैं। आपको वीडियो के भी जरिए मैं दिखा देना चाहता हूं कि ऐसे पुलिस वाले जो है पूरे भारत के पुलिस वालों को बदनाम करके रखे हैं। आपको बताना चाहता हूं कि भारत के लगभग आपको बताना चाहता हूं सिर्फ 10% लोगों के को सिर्फ कानून के ऊपर विश्वास होगा, लेकिन 90% लोगों को विश्वास नहीं होगा, क्योंकि ऐसे पुलिस वाले जो है पूरे भारत के पुलिस वालों को बदनाम कर दिए हैं। आपको बता दूं कि गरीब आदमी अगर जाता है कंप्लेन दर्ज करवाने के लिए और कोई चीज करने के लिए, तो सबसे पहले उससे पैसों का भी डिमांड कर दिया जाता है और उसको टॉर्चर कर दिया जाता है और उसको साफ तौर पे ये कह दिया जाता है कि तुम्हारी सुनवाई नहीं होती है। और गरीब की हत्या हो जाए, चाहे गरीब मर जाए, चाहे गरीब का कुछ भी हो जाए, लेकिन गरीब की सुनवाई नहीं होती। और जो देश की गोदी मीडिया है वो भी गरीबों की आवाज़ नहीं उठाती। लेकिन आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसे जो भी चीज़ें होगी, अगर गरीबों के ऊपर अत्याचार हो रहा, कुछ भी हो रहा है, तो साथियों आपको बता दूं कि अगर मेरे कानों तक खबर पहुंची और मेरे पास कुछ भी थोड़ा सा साबुत मिला तो मैं जरूर आऊंगा उसकी आवाज़ उठाने के लिए। तो आप सभी को मेरा जय भीम और बिहार सरकार से मेरा निवेदन रहेगा कि ऐसे पुलिस वालों को तुरंत निलंबित कर देना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग जो हैं पूरे भारत के कानून से लेकर पुलिस वालों का हर किसी को ऐसे लोग बदनाम कर रहे हैं और कानून से ये लोग विश्वास जो है खत्म करवा रहे हैं। तो आप सभी को मेरा जय भीम। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें।